मार्केट में मिलने वाले बॉल जो काफ़ी महंगे मिलते हैं उसे आप घर में बना सकते हैं। एज ए होम बेकर आप काफ़ी पैसा बचा सकते हैं और इसके बनाने के बाद आप तुरंत ही इसे यूज़ भी कर सकते हैं। घर में नॉर्मल सी जो चीनी होती है उसे आप हाफ कप लीजिए और इसे बारीक पीस लीजिए। उसमें मैंने एक चम्मच, छोटा चम्मच कॉर्नफ्लोर का मिक्स किया था और इसे पीसने के बाद इस तरीके से छानना बहुत ज़रूरी है। अब मैं एक बाउल में लिक्विड ग्लूकोज लूँगी। इसकी जगह आप कॉर्न सिरप भी ले सकते हैं। यहाँ पे मैंने वन टीस्पून लिक्विड ग्लूकोज ही यूज किया है। मेरे पास कॉर्न सिरप नहीं है इसलिए मैं लिक्विड ग्लूकोज ले रही हूँ। एक बर्तन में मैंने गर्म पानी रखा है और उसमें ग्लूकोज सिरप वाला जो बाउल है उसको मैंने डाल दिया है। चार से पाँच बूंद के करीब मैंने वनीला एसेंस लिया है और ये मेल्टेड घी ले लिया है और इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे और ये गर्म पानी में होने की वजह से ये मिक्स हो जाएगा अच्छी तरीके से। गर्म पानी में रखना ज़रूरी है क्योंकि ग्लूकोज सिरप गर्म पानी में इस तरीके से रखने के बाद थोड़ा मेल्ट होगा, नहीं तो आपको इसको बनाने में बहुत ही मुश्किल आ जाएगी। अब मैं गर्म पानी को हटा दूंगी और इसमें सीएमसी पाउडर या फिर थाइलूज पाउडर, दोनों में से कोई पाउडर आपको यूज़ करना है। बस एक से डेढ़ चुटकी के बराबर आपको इसमें डालना है। अच्छी तरीके से एक चुटकी सीएमसी पाउडर या फिर टाइलूज पाउडर को इसमें मिक्स कर देंगे और यही कारण है कि आपका ये बॉल बनाते बनाते ही हार्ड होना शुरू हो जाएगा। और अगर आप तुरंत भी यूज़ करना चाहते हैं तो इस बॉल को यूज़ कर सकते हैं। मैं अभी आपको बनाकर दिखाऊंगी। बनाने के तुरंत बाद ही ये हार्ड होना शुरू हो जाता है और अगर इसे आप 24 घंटे के लिए बाहर छोड़ दें तो वो और भी हार्ड होगा और लंबे समय तक चलेगा। इसमें थोड़ा-थोड़ा शुगर पाउडर डालना है और इस तरीके से मिक्स करना है। अगर आपको ये ड्राई लगे तो थोड़ा सा हाफ टी स्पून के बराबर पानी मिक्स करना है और फिर से इसे मिक्स करना है। अगर आपको फिर भी और शुगर डालने के बाद ये हार्ड लग रहा है और मिक्स नहीं हो रहा है तो हाफ टी स्पून के बराबर फिर से पानी इसमें ऐड कीजिए और इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लीजिए। इसको बिल्कुल टाइट आटे के डो जैसा बनाना है, लेकिन इसमें बार-बार पानी नहीं यूज़ करना। बस वन टीस्पून के बराबर व या वन एंड हाफ टी स्पून के बराबर इसमें पानी ऐड होगा बाद में मिक्स करते समय और इस तरीके से अच्छा सा एक डो तैयार हो जाएगा।
इस तरीके से इसे मसल लेना है और ये आपका अगर छोटा मोटा टॉपर भी बनाना है तो आपका ये शुगर पेस्ट काम आ जाएगा। अगर आप चाहते हैं कि छोटा मोटा टॉपर बना के आपको केक के ऊपर रखना है तो इसे एक दिन पहले बनाकर रख दीजिए, आपका ये हार्ड हो जाएगा और आप इसे टॉपर के रूप में भी यूज़ कर सकते हैं। लेकिन यहाँ हमें बॉल बनाना है छोटा बड़ा, तो इसके लिए मैंने इसे बेल लिया है और बेलने के बाद नोज़ल से इस तरीके से काट लेंगे। अगर आपको छोटा नोज़ल से काटेंगे तो ये छोटा होगा और ये मैं बड़े नोज़ल से काट रही हूँ तो ये बड़ा बॉल बन जाएगा। हथेली पे रख कर थोड़ा सा दबाते हुए इसे गोल बना लेंगे। और मैंने एक थाली में अच्छी तरीके से शुगर पाउडर ही लगाया है, आप देख सकते हैं। और इसके ऊपर बॉल को रखती जाऊंगी, इससे बॉल एक दूसरे से चिपकेंगे नहीं और जल्दी ड्राई भी होंगे, क्योंकि इसके ऊपर शुगर का एक कोट चढ़ जाएगा जो मैंने थाली में लगाया है और इसके कारण कोई भी एक दूसरे से नहीं चिपकेगा। आप इस तरीके से नोज़ल से काट के भी बना सकते हैं या फिर आप इस तरीके से इसे लंबा कर लें और उसके बाद नाइफ़ का यूज़ करके छोटा-छोटा एक बराबर काटें और फिर इसको सर्कल छोटा-छोटा बॉल बना लें। मैंने बड़े बॉल बना लिए हैं, अब मैं मीडियम बॉल बनाऊंगी। ये देखिए मीडियम बॉल मैंने इस तरीके से बनाया है। बड़े बॉल काफ़ी महंगे मिलते हैं, आप चाहें तो पूरे का बड़ा बॉल बनाकर रख सकते हैं। मैं यहाँ पे आपको तीनों साइज़ के बॉल बनाकर दिखाऊंगी। इसको बनाने में आपको एक प्रॉब्लम आएगी जिसके लिए मैंने यहाँ पे सॉल्यूशन बताया है। सबसे छोटे वाले बॉल के लिए मैं यहाँ पे कट कर ले रही हूँ, लेकिन इसके ऊपर मैंने गीला रुमाल रखा है और गीले रुमाल से बहुत अच्छे से निचोड़ लिया है मैंने गीले रुमाल को और उसके बाद इसके ऊपर रखा है और इस तरीके से उसके अंदर से इसे निकाल निकाल कर और मैं बॉल बना रही हूँ। जब आपको लगे कि ज़्यादा ड्राई हो रहा है हाथ, तो आप इस रुमाल के ऊपर अपने हाथ को एक बार पोंछ लें और उसके बाद फिर से आप बॉल बनाएं। ये देखिए बॉल बन गया है। ये बॉल मैंने जब सारे बना लिए उसकी आवाज़ ये है और ये 24 घंटे के बाद वाली आवाज़ है। आपके पास जो भी कलर का डस्ट पाउडर है आप उसका यूज़ करके मल्टी कलर भी इसे बना सकते हैं। यहाँ पे मैंने गोल्डन और सिल्वर बॉल बनाए हैं। ये देखिए इसे कुछ नहीं करना है, बस गोल्डन डस्ट या सिल्वर डस्ट इसमें डालना है और उसके बाद इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है।
हमारा महंगा वाला गोल्डन बॉल बनकर तैयार है। मार्केट में इसकी प्राइस बहुत ही ज़्यादा होती है और अगर छोटा मोटा ऑर्डर हो और आप उसके ऊपर उतना महंगा बनाकर लाकर डालें तो वो आपको बहुत कॉस्टली पड़ जाएगा। इस तरीके से आप घर में बनाकर यूज कर सकते हैं और ये छः महीने तक ख़राब भी नहीं होगा। तो आप इसे ज़रूर एक बार ट्राई करें।